नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूं आज की इस निव वीडियो में तो दोस्तों यह देख सकते हो एक स्टाटर है और यह दोनों ओटो सुइज है तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि ओटो सुइज कैसे लगाना है आपका जो खेत में मोटर सबु्गार दोस्तों कोर ससे निवग स में जबेंटा दोस्तों इहां पर देख सकते हो दो ओटो स्वीज है मेरे पास यहां पर यह पर एक स्टाटर रिखना है दोस्तों जो अटो सूइज है उसका ऊश कुछ डरने का नहीं है लीकिन आपको मैं अभी स ignoring तो यहां से घ्रने और यहां पर देख सेकते हो यह वाला स्विज्ज है नीचे दो और वहान पर उपर करेंगे तो चैनल कमरेंगे तो कि तो यहां पर देख सकते हो, तो same है और यहां पर जो light है दोस्तों, यहां पर देख सकते हो, उपर नीचे हुआ है light, लेकिन जो लिखा हुआ है, दोनों के दोनों same रहता है, healthy, on, faulty, delay, यहां पर भी delay, on, supply, faulty, and healthy, तो इसका मतलब मैं आप लोगों को समझा देता हूँ, तो य बाद में ओन होता है तो यहां पर आपका जो फॉल्टी लाइड अगर जलता है यह वाला रेड तो आपका जो फैज सापलाई है फॉल्ट होता है या तिनों फैज में से कोई एक फैज नहीं आता है मतलब रॉंग कोनेक्शन होता है तो यहां पर फॉल्टी या अनहेल्थी ज गलत connection हुआ है तो और इसके बाद आपका जो timing खतम हो जाता है दोस्तों तो फिर यह delay off हो जाता है फिर on और healthy दोनों चालू हो जाता है तो इस तरह का हर auto switch में connection रहता है तो यहां पर मैं एक auto switch ले ले लेता हूं दोनों एक सेम है साथ ओयर वाला auto switch है यहां पर देख सेकते हो तो मैं एक auto का connection करके यहां पर दिखाता हूं तो यहां पर आप लोग देख सेकते हो दोस्तों यहां पर स्टार्टर के उपर थोड़ा दिखा देता हूं आप लोगों को यहां पर से तीन टर्मिनल देख रहा होगा यहां पर एक दो तीन ये तीनो साप्लाई के लिए रेड यालो ब्लू या र यार 1, r2 और r3 तो यह तीन फेज का तो यहाँ पर तीनो फेज आपका कॉनेक्शन आएगा इसके साथ यह ओटो स्विच का अएगा कौन सावाला आएगा दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है देख सेक्ते हो देखा देता हूं आप लोगों को तो यहां पर देख सकते हो दोस्तों रेड यॉलो ब्लू आरवान आर्टू आर्थ्री में मैं लगा दिया हूं यहां पर आच्छे तरह से आपको भी ऐसे लगा देना है तीनो फैज जो इनकमिंग होता है यहां पर रिले साइड में उपर साइड में यहां पर तीनो फैज को लगा देना है ठीक है तो इसके बाद आता है दोस्तों हमारा जो तू यहां पर और चार वैयर मिलेगा तो यहां पर देख सेकते हों God'? ग्लु ब्लू है और दो ब्लाक है को यहां पर iyi B性 रहता है दोस्तों यह तीन हो लगाने के बाद Jadi यहाँ पर और चार मिलेगा तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूं क्या लिखा हो रहता है यहाँ पर लिखा है इन सीरीज उइद नो वल्ड कोईल N और V और यहाँ पर S1 और S2 दोनों और दूसरा में ब्लाक में लिखा है एक्रोस ओन पुस्ट्बर्टम ठीके तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूं दोस्तो N और V नो फол् merciful कोईल तो यहाँ पर forts need Cheering रहता है दोस्तों यह बंद हो जाता है इसके अंदर जो पत्या रहता है दोस्तों इसके चिपकता है फिर छोड़ देता है दोस्तों इसका काम वही रहता है दोस्तों क्यूंकि यह प्रोटेक्शन के लिए लगा हुआ रहता है अगर आपका वोल्टेज हाई लो या कम ज्याद यहां पर मैं आप लोगों को connection दिखाता हूं यहां पर देखें दोस्तों यह वाला जो blue जो green ओयर है यहां पर लिखाए in series with 9 volt coil तो 9 volt coil का यह वाला जो ओयर देख सकते हो दोस्तों यहां से यह जो relay से आया है यहां पर यहां तक देख सकते हो यहाँ पर लिखाए देख सकते हो 96 बाला पोइंट और 95 तो यहाँ पर 96 से आएगा तो यहाँ पर 96 में एक वैर लगाना है आपको यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक लूप निकाल दिया यहाँ पर जो कोयल से लगा हुआ था रिले तक तो यह लूप निकाल देना है ठीक है तो यहाँ पर जो हमारा ग्रीन वाला वैर का कनेक्शन हो चुका है फिर दोस्तों यहाँ पे बसता है हमारा दो ब्लाक वाला ओएर देख सकते हो यह ब्लाक वाला ओएर आता है यहाँ से हमारा एक्रोस on पूस बोटम यहाँ पे लगाना है तो दोस्तो दो ब्लाक अलोर का जो ओयर है दोस्तो यहां पर देख सकते हो यहां पर S1 और S2 में लगा देना है यहां से लूप है तो मैं यहां पर लगा देता हूँ तो यहां पर देख सकते हो दोस्तो यहां पर S1 और S2 पर ऐसे लगा देना है लेकिन यहां पर किसी भी और लूप को नहीं निकालना है दोस्तो हम लोग एक लूप निकालना है यहां से और एक दूसरा टाइप का inner connection आता है यहाँ पर यह वाला लूप निदो यहाँ पर यह वाला लूप नहीं निकलना है अपर यहाँ दूसरा ठाइप का inner connection ठीकहेan, पर अच्छे तरह से हो च्छुका है इस टाइप का connection करके आप auto switch को चला सकते हैं, बहुत ही आसान है, यहाँ पर आप लोग अच्छे से देख सकते हो, तीन ओ फेज को यहाँ पर connection करना है, R1, R2, R3, तो यहाँ पर red, yellow, blue, और यहाँ पर आपका जो NV का coil आता है, जो OR का, यहाँ से auto से हमारा, यहाँ पर एक coil को ज जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर आच्छे से देख सकते हो, यह off switch है, तो यह side में लगेगा, और यहाँ पर देख सकते हो, जो S1 और S2 है, on bottom, जो है हमारा, यहाँ पर लगेगा, यहाँ पर देख सकते हो, S1 और S2 में, तो यहाँ पर इतना connection रहता है, दोस्तों, अगर था connection, वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, दोस्तों, चैनल पर नहीं आए हो, तो चैनल को subscribe करके जाएगा, दोस्तों, वीडियो को एक like जरू कर दिजेगा, कुछ भी doubt है, तो मुझे आप comment कर सकते हो, और मुझे contact भी कर सकते हो, तो फिर मिलता हूँ और